हालो स्ट्ट्रेंट्स, यहां पे युघ यूँ फिर्मला यूज करेंगे हम Now we are going to start our last exercise of chapter a.p कितने बहुबोलنا निकाल सकते है उसके लिए हम फिर्मला यूज करेंगे गीर मतलब कितने वही नमंडिन तरंटिम ॐभी नमला तर्म सकते हैं is हमें AP given है, हमें इनका sum find out करना है, first AP क्या दिये, two, seven, twelve and so on, up to ten terms, हमें total number of terms दिये हुए, a मिल गया, d मिल गया, AP से, ठीक है, a क्या है, first term, d डिफ्रेंस कराएगा, a two minus seven that is equals to five, अब n कितना दिया है, हमें already, ten, we know that, अब sn का formula हमें use करना, तो sn का formula क्या होता है, n upon two into two a plus n minus one d, ठीक है, एक बार फिर से repeat कर रहे हूं, n upon two into two a plus n minus one d, यह sn का formula होता है, ठीक है, हम सारी values put up कर देंगे, n की जागा 10, a की जागा 2, and d की जागा 5, ठीक है, एस n की value हमें find out करना है, जैसे हमने 10 by 2 की है, तो क्या हो हो जागा 10 divided by 2 that is equals to five, then two into two that is equals to four, ten minus one that is nine into five, ठीक है, अब पहले हम एहना यह हैं into solve करेंगे, 59 is 45 plus four that is 49, five into 49 that is equals to 245, तो यह हमारा first ap का sum होगा, ten terms का, ऐसी हम second ap में use कर सकते हैं, second ap के दी है, minus 33, minus 33, minus 29, and so on, up to 12 terms, फिर से a given है, डिफ्रेंस हम निकाल लेंगे, n भी गिवन है, एस n का फॉर्मला यूस करेंगे, that is n by 2, 2a plus n minus 1d, ठीक है, सारी values put up करेंगे, और उसकी बाद, उसकी बाद, उसकी बाद, उसकी बाद, उसकी बाद, उसकी बाद, उसकी बाद now coming to our next question, find the sums given below, हमें नीचे ap given है, और हमें इनके sums find out करना है, first ap, 7, 10, 1 by 2, then 14, so on, up to 84, ठीक है, first time कितना है, 7, last time कितना है, 84, difference कितना आ रहा है, 7 by 2, ठीक है, अब यहाँ पर एक formula और होता है, last term का, last term का formula कि होता है, a into n-1, d, ठीक है, last term के बाद है, already 84, a की value हम 7 रखेंगे, n की value हमें find out करना है, क्योंकि हमें यह नहीं पता कौन सा term है, 84, ठीक है, इसलिए, 7 by 2, difference है, जैसी यह 7 जो यहाँ पर था, हम माइनस कर देंगे, 84 से, that is equal to 77, n-1, 7 by 2, ठीक है, 2 को उपर ले जाएंगे, और 7 को divide कर देंगे, 7 divided by 7, sorry, 77 divided by 7, that is equal to 11, into 2, that is 22, यहाँ कितना बच्छा, n-1, minus 1 को set लेंगे, that is, n equals to 23, ठीक है, n की value कितना आ गई, 23, अब हम क्या करेंगे, हमें sum निकालना है, इसलिए हम SN का formula यूस करेंगे, इसके बाद, SN क का formula क्या होगा, दो टाइप की formula होते हैं, या तो हम 2A, plus n-1, d, use करने, n by 2 के बाद, और या फिर हम direct भी दिख सकते हैं, a plus l, ठीक है, दोनों तरीक से कर सकते हैं, दोनों न फॉर्मले सही रहेंगे, SN का यहाँ पर second type का formula यूस करने हम, n by 2, a plus l, ठीक है, well, this put up करेंगे, 23 by 2 7 plus 84, पहले सम करेंगे, समी कोस्ट कितना आएगा, 91 आ गया, 23 into 91, whole upon 2, तो कितना हो जाएगा, 2093 upon 2, that is equals to 1046 by 2, that will be your answer, same, second part में कर सकते हैं, question का second part देखी, जिसमें AP गिवन है, 34, 32, 30, up to 10, a कितना होगे, 34, difference कितना है, minus 2 का last sum कितना है, 10, n find out करेंगे, a plus n minus 1, d से, ठीक है, values put up करा हमने शारी, उसकी बाद, n की value find out करेंगे, solve करने पर n equals 13 आ रहा है, sn का formula निकालेंगे, क्यों हो, कि हमें सम निकालना है, ठीक है, दोनों formula निकाल सकते हैं, चाहे, आप n by 2, 2a plus n minus 1, d यूस करें, या फिर, n by 2, a plus n, use करें, दोनों, से, में, ठीक है, वेल इस में, पुट अप करें, 13 by 2, 34, plus 10, that is, 13 into 44, upon 23, 22, that is, 286, ऐसे ही, आप इस, questions के, लास वाल पाट, लास दो पाट, जो है, वो कर सकते हैं, now, next question, in an ap, given हमें, यहां पर दिया हुआ है, a close to 5, d close to 3, an given है, and or sn find हमें, करना है, ठीक है, तो, उसमें देखी, first, कितना दिया है, 5, a, first term a, कितना है, 5, difference 3 का है, last term, मतलब, an भी बोल सकते हैं, 50 दिया है, n find out करना है, then sn find out करना है, same, जैसे second question में किया है, same, उसी method से करेंगे, an का formula use के, a plus n minus 1, d, सारी values put up करेंगे, n की value कितने आ गई, 16, now, sn निकालने के लिए क्या करेंगे, a by 2, a plus, an लिख लें हम, चाहे, l लिख लें, बात एक ही है, last term को भी हम an बोल सकते हैं, उसमें कोई difference नहीं है, sn equals to 16 by 2, 5 plus 50, that is equals to 440, तो first वाली, a by का हमारा sum कितना होगा, 440, ठीक है, ऐसे ही second वाली में देखें आप, second में सब कुछ given है, हमें उसमें d और s 13, दोनों चीश find out करना है, यहाँ पर n हमें given है, a equals to 7 given है, a 13 equals to 35 given है, ठीक है, अब हमें n की value यहाँ पर मिल गई है, n नहीं लिखें हैंने 13 लिखा, मतलब इन की value हमें given है, तो क्या लिखेंगे, a n equals to a plus n minus 1 d, 7 plus 13 minus 1 d हमें निकालना है, d की value यहाँ पर कितनी आ गई, 2.33, solve करने पर, ऐसे ही हम sn निकाल लेंगे इसका, ठीक है, sn क्या आएगा, n by 2, a plus l भी लिख सकते हैं, a n भी लिख सकते हैं, same है, sn हम find out करेंगे, 13 by 2, 7 plus 35, that is equals to 273, third part, इसमें a 3 given है, sn given है, हमें d और a 10, दो चीज find out करना है, मतलब, third term given है, sum of 10 terms given है, ठीक है, मगर हमें क्या निकालना है, difference, और, जो 10th number कर term है, उसकी value निकालना है, ठीक है, a 12 कितना है, a 12 is 37, sorry, यह वाला question रहे के बीच में, a 12 is 37, d given है, यहाँ पर 3, a और s 12 find out करना है, ठीक है, a 12 कि वेले कितनी जी हुई है, हमें, 37, d कितना जी है, 3, a n का फॉर्मूला निकाल के हम n निकाल सकते हैं, ठीक है, तो, sorry, a ही निकालना है, 12 क्योंकि अल्रेटी गिवन है, मतलब, n given है, a equals to, a plus and minus 1 d, ठीक है, 2, 12 minus 1 into 3, that is equals to 37 equals to a plus 33, 37 में से 33 minus का देंग, a equals to 4, अब एक वेली हमें मिल गई, हम जा कर सकते हैं, n निकाल सकते हैं, n by to a plus l, तो n by to mother 12 by to 34, 37 plus 4, that is equals to 41, 6 into 41, that is equals to 246, now next part question वीता देखेंगे, इसमें a 30, a 3 given a 15, s 10 कितना दिया, 125, n का formula लगाएंगे, यहां पर हमारे पास a भी नहीं है, और d भी नहीं है, ठीक है, दो चीजे नहीं है, तो हम चाह करेंगे, a 3 को हम चाह लिख सकते हैं, a plus 2 d लिख सकते हैं, तो a 3 की वेली कितनी दी है, 15, मतलब 15 equals to a plus 2 d है, उन्हें equation number 1 माल लिया, इसके बाद s n निकालते हैं, तो n by 2, 2 a plus n minus 1 d होता है, ठीक है, s 10 की वेली कितनी दी है, 125, और n क्या माल लेंगे हम 10, ठीक है, तो क्या होजा का 10 by 2, 2 a plus 10 minus 1 d, that is equals to 125 into 5, 2 a plus 9 d, यहाँ पर यह वाले 5 को 125 से डिवाइट कर देंगे, तो कितना होजा कि 25 equals to 2 a plus 9 d, equation number 2 माल लिया, अब हम क्या करेंगे, on multiplying equation number 1 by 2, we get, हमने यहाँ पर यह जो दोने equations हैं, दोनों का equate करने के लिए क्या करा है, equation number 2 को equation number 1 से into कर दिया है, ठीक है, तो यहाँ पर कितना हो जाएगा, 30 a is equals to 2 a plus 4 d, ठीक है, यहाँ, इसके बाद on subtracting equation, इसको equation number 3 नाम दे दिया, equation number 3 को अगर हम equation number 2 से minus करते हैं, तो we will get minus 5 equals to 5 d, कैसे मिलेगा minus 5, 25 में से 30 गया, तो minus 5 बचा, 2 a से 2 a cancel हो जाएगा, 5 d में से 4 d minus कर देंगा, तो 5 d बचेगा, यहाँ पर d की बादी कितने आ गई, minus 1, अब इसको हम equation number 1 पर रख लेते हैं, 15 equals to a plus 2 into minus 1, तो कितना हो जागा, 15 equals to a minus 2, और a की value आ गई 17, तो हम a 10 की value पर find out कर सकते हैं, a n का formula लगा करके, a plus 10 minus 1 d, d अल्यादी हमाँ पास minus 1 है, 17 plus 9 into minus 1, that is equals to 8, तो a 10 की value कितनी होगी, 8, ठीक है, ऐसे ही अब next question इसका कर सकते हैं, next part जो है, now, coming to our next question, how many terms of a p must be taken to give a sum of 636, हम कितने term लें, मतलब हमें n की value find out करना है, इस a p में, कि हमारा जो sum है, वो कितना आजाए, 636 आजाए, a कितना गिवन है, हमें 9, difference sum निकालें, that is 8, अब S n का formula यूज़ करें, हमें already s, n की value कितनी लिए, यह sum दिया है, 636, n हमें find out करना है, ठीक है, बागी सारी value substitute करेंगे, इसमें, तो क्या हो जाएगा, n by 2, 2 into a की जाएगा, हम लिखेंगे, 9, 8 minus 1, into 8, ठीक है, n minus 1 निकेंगे, n minus 1 into 8, n हमें find out करना है, 9, 2 is 18, n minus 1 as it is, into 8 रहेगा, यहाँ पर क्या होगा, हम यह भी चेक कर सकते हैं, कि अगर हम अपनी पूरी equation को यहाँ पर, इस वाली equation को divide by 2 कर दें, तो क्या होगा, यह 2 से 2 cancel हो गया, मतलब यह 18 था, यह 9 बचा, यहाँ पर कितना था, 8 n था, minus 8 था, तो कितना 4 n, minus 4 हो गया, ठीक है, मतलब हमने यह 2 इक्वेशन से, राइट हैंड साइड वाले पार्ट से divide कर दिया, तो 636 equals to n, into 9 plus 4 n minus 4, that is, 636 equals to n, into 4 n plus 5, ठीक है, अब इसको जैसी हम bracket open करेंगे, कि हो जाएगा, 4 n square, plus 5 n, minus 636, that is, equal to 0, अब हम इसको टू पार्ट में divide कर सकते हैं, दो उसमें break करेंगे, 4 n square, plus 53 n minus 48 n, आप देख सकते हैं, 53 और 48 के बीच का difference कितना आएगा, 5, minus 636, अब इसकी बाद हम क्या करेंगे, इन यह 2 पार्ट को अलग कर देंगे, यह 2 पार्ट को अलग separate कर देंगे, अब इन दोनों से हमने क्या common ले लिया, n common ले लिया, और इन दोनों पार्ट से हमने minus 12 common ले लिया, ठीक है, बाकी जो bracket है, वो same आएगा, 4 n plus 53 bracket में same आ रहा है, यहां बाहर n आ रहा है, यहां पर कितना आ रहा है, minus 12, that is, equal to 0, अब हम यह bracket को common ले लेंगे, 4 n plus 53, यहां कितना बचा है, n minus 12, that is, equal to 0, तो अब हम इसको दो अलग-अलग parts में कर देंगे, 4 n plus 53, equal to 0, या n minus 12, equal to 0, ठीक है, तो अब जब यह वाला part हम solve करके देखेंगे, तो क्या हो जाएगा, n equals to minus 53 by 4 आ रहा है, या n equals to 12 आ रहा है, हमारे पास, तो हमें पता है, कि कभी भी n की value in a rational number की form में नहीं हो सकती है, तो इसलिए हम चेक बोल सकते हैं, वो negative भी नहीं हो सकती है, और fractional form में भी नहीं लिख सकते हम उसको, इसलिए, जो हमारी n की value whole numbers में आ रही है, मतलब n equals to 12, वो एक correct answer है, is it clear, if you have doubt, you can ask, now coming to our next question, the first term of an ap is 5, first term कितना दिया है, ap का 5, the last term is 45, और last term जो है, वो 45 है, and the sum is 400, और जो उन terms का sum है, वो कितना है, 400, find the number of terms and the common difference, हमें इसमें common difference भी निकालना है, और कितने number of terms हैं, वो भी find out करना है, मतलब d और n, दोनों की value find out करना है, a equals to 5 दिया है, last term 45 है, sn 400 है, sn का formula यूज करें हम, n by 2, a plus l, ठीक है, a की value given है, n की value given है, और sn की भी given है, हमें n मिल लाएगा directly, n equals, oh sorry, 400 equals to n by 2, 5 plus 45, that is 50, ठीक है, 50 को जब हम divide कर देंगे 2 से, that is equals to 25, ठीक है, 25 divided by 400, n equals to 16, ठीक है, n की value कितने आ गई, 16, अब last term का formula क्या होता है, a n का बोल सकते हैं, या last term का formula, दोनों सेम होते हैं, a plus n minus 1, d, तो 45 equals to 5, plus n की value हमें मिल गई, 16 minus 1, d, अब d नहीं काल सकते हैं, 40 equals to, 15 d, 40 divided by 15, that is 8 by 3, is our difference, now, next question, the first and the last term of an AP are, first term कितना 70 है, और 350 उसका last term है, if the common difference is 9, अगर उसको, d की value होगा 9 है, how many terms are there, and what is their sum, तो उसमें कितने terms, मतलब number of n कितने हैं, और उनका sum कितना होगा, यह हमें find out करना है, a की value कितनी आ गई, 17, l, 350, d, 9, तो हम जगरेंगे, पहले l का formula लगाएंगे, a plus n minus 1, 350 equals to 17, plus n minus 1 into 9, that is equals to n की value कितनी आ गई, यहाँ पर 38, इसके बदाएंशन का formula यूज कर लेंगे, n upon 2, a plus l, ठीके, 13 by 2, 17 plus 350, that is equals to 6,973, thus, this ap contains 38 terms, इस ap में कितने 38 terms है, and their sum is, 6,973, उसका sum कितना होगा, 6,973 उसका total sum होगा, now next question, find the sum of first 22 terms of an ap, in which d is 7, and 22nd term is 149, हमें के दिया है, first term जो है, ap का, जो starting की 22 terms है, उनका sum कितना हो रहा है, 149, sorry, हमें इसमें 22 terms का रहना, sum find out करना है, जिसमें डिफरेंस कितना भी है, 7, और 22nd number को जो term है, वो कितना है, 149, मतलब d यहां पर 7 है, a 22 कितना है, 149, s 22 हमें find out करना है, n का formula लागा सकते है, n हमें already given है, 22 given है, मतलब n given है, हम इसे करने का लेंगे, a 22 equals to a, हमें a find out करना है, a 22 minus 1 into d, 21 into 7, that is equals to a की value कितने आगी, 2, और आप ऐसे इन का formula यूज कर लेंगे, n by 2, a plus n, a, तो कितना है जागा 22 divided by 2, that is equals to 11, 2 plus 149, that is 151, 151 into 11 is 1661, that will be your answer, now coming to one next question, that is question no. 8, find the sum of first 51 terms of NAB, whose second and third terms are 14 and 18 respectively, हमें first 51 terms का find out करना है, जिसका second और third term हमें गिवन है, मतलब a2 और a3 गिवन है, तो हम क्या कर सकते हैं, a2 minus a3 से हम difference निकाल सकते हैं, ठीक है, तो difference हमाँ पास कितना आगे है, 4, a2 क्या होता है, a plus d, है न, तो यहां से हम a निकाल सकते हैं, हमाँ पास d आगिया है, 14 equals to a plus 4, तो a की वल्य कितना आगी, 10, अब SN का फॉर्मला यूस कर लेंगे, simply, SN क्या हो जाएगा, n by 2, 2 a plus n minus 1 d, solve कर वल्यूस put up करेंगे, solve करेंगे, that is equals to 5610, है यही, now coming to next question, that is question number 9, if the sum of the first 7 terms of an AP is 49, and that of 17 terms is 289, find the sum of first n terms, अगर किसी भी first 7 terms, किसी भी AP के 7 terms के sum कितना आ रहा है, 49, और बही 17 terms के sum कितना आ रहा है, 289, तो n terms के sum कितना होगा, s7 कितना दिया, 49, s17, 289, ठीक है, तो s7 कियेगा, हम क्या लिख सकते हैंगे, 2 equations बनानी है, हम उसके formulas में values put up करें, 7 by 2, 2a plus, n minus 1 d, a भी नहीं given है, n भी नहीं given है, और d भी नहीं given है, ठीक है, तो हम क्या लिखेंगे, 49, 7 by 2, 2a plus, sorry, n तो हमें मिल जाएगा, यहाँ पे, 7 और 17 से, 2a plus 16 d, यह हमारे लिए, 1st time का हो गया, ठीक है, 16 नहीं है, 6 d आएगा, by mistake, it's written 16, तो first equation क्या बन जाएगी, a plus 3 d equals to 7, यह हमारे equation number 1 बन गई, similarly, हम second देखेंगे, मतलब 17 के लिए रेखेंगे, 17 by 2, 2a plus 17 minus 1 d, that is, 17 equals to a plus 8 d, ठीक है, यह हमारे equation number 2 बन गई, subtracting equation number 1 from equation number 2, equation number 1 हैना, 1 को minus करने हैं, अगर हम equation number 2 से, तो कितना बचेगा हमारे पास, यहाँ पे, यहाँ पे a से a cancel हो जाएगा, 8 d में से 3 d minus होगा, तो कितने बचे 5 d, 17 minus 7 कर देंगे, तो कितना हो जाएगा 10, तो d के value कितनी आगई 2, from equation number 1, अब d के value equation number 1 में रख देंगे, तो a plus 3 into 2, that is equals to 7, तो a के value आगई 1, और s n के value कितनी आजाएगी, कितने भी nth terms हो, तो उसमें अगर हम solve करके देखेंगे, तो n by 2, 2 a plus n minus 1 d, अब हम पास, क्या है, a b है, d b है, बट सिर्फ n नहीं है, ठीक है, n अगर आप कोई भी रखेंगे, तो इस equation के लिए, मतलब इस a b के लिए, तो क्या रहेगा, आप करने पर, n by 2, 2 a, a की वेली किनी ए 1, d की वेली किनी है, 2, n minus 1 into 2, n by 2, 2 plus 2 n minus 2, यहां पर सबसे 2 कॉमन निकल सकता है, तो 2 से 2 कैंसल आउट हो जाएगा, ठीक है, तो क्या बचेगा, यहां पर n into n, that is equals to n square, now, coming to our next question, that is question number 10, and show that a1, a2, up to an form an ap where an is now defined below, जिसमें हमें यह शो करना है, कि यह terms जो हैं, वो एक ap form कर रहा है, जिसमें an के अगद गेवन है, फस्ट दिया है उसका 3 plus 4 n, ठीक है, an की वेली दी है 3 plus 4 n, तो हम कैसे निकाल सकते हैं, n की वेली बार बार चेंज करनें, तो हमें एक ap मिलती जाएगी, a1 निकाला हमने, 3 plus 4 n, n की अगर हम क्या रख रहा है 1, तो कितना हो जाएगे, 3 plus 4 that is equals to 7, next time में 3 plus 4 into 2, that is 3 plus 8 that is equals to 11, ऐसे सो और हमें पास क्या मिल रहा है, 7, 11, 15, 19, यह हमें एक ap मिल गई, और सब का common difference कितना आ रहा है, 4, ठीक है, that is, ak plus 1 minus ak, is same every time, मताब हम जब बोल सकते है, a2 minus a1, जो हमारा difference है, वो हर बार सेम है, इसलिए हम क्या बोल सकते है, therefore this is an ap with common difference as 4, and first term as 7, जिसका common difference कितना 4 है, और first term क्या है, 7, अब ऐसे निकाल लेंगे इसी में, n की value हमें given है, 15, क्योंकि यह ना हमें दिया है, also find the sum of first 15 terms, in each case, 15 terms का यह ना वो निकालना है, sum to n की value given है, 15, तो क्या करेंगे, n की जगर 15 रखेंगे, a की जगर हम रखेंगे 7, और d की जगर 4, values put up करने पर, यह sum will be 525, same next part में जो दिया है, a n equals to, n minus, sorry, 9 minus 5 n, n की values बारवाद चेंज करते जाएंगे, हम कितना आ रहा है, 4, minus 1, minus 6, minus 11, यहां पर भी हम देख सकते हैं, a2 minus a1 की value minus 5 है, a3 minus a2 की values minus 5 है, मतला हर बार कुज़ो common difference आ रहा हमारा वो same है, इसमें common difference minus 5 है, और first time कितना है, 4 sn का formula लगाएंगे, उसकी बाद सारी values put up करेंगे, यह और answer बिल भी minus 465, है easy, we will continue our this exercise in our next video, thank you,